Hello everyone, this is Aditi and once again a very warm welcome to Current Affairs by Ravi YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। टॉपिक का नाम है प्रमुख खनिज उत्पादक। ठीक है, इसमें जो है मैं आपको विश्व और भारत में जो भी स्थान जो है इसमें पहले नंबर पे है उस खनिज के उत्पादन में, उसके बारे में बताऊंगी। इस वीडियो में जो है मैंने फोर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड करे हैं और इसमें जो है फ्रेंड्स हम उस धातु के बारे में जानेंगे कि उस धातु के उत्पादक में जो है नंबर वन कंट्री कौन सी है और भारत में कौन सा स्थान है जो कि नंबर वन पे है उस धातु के उत्पादन में। इसके अलावा मैं आपको उसका केमिकल फॉर्मूला और एटॉमिक नंबर भी बताऊंगी। तो वीडियो आपके लिए ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले तो जानते हैं कि खनिज जो है ये होता क्या है। तो खनिज जो है ये पृथ्वी की गहराई में पाए जाने वाले धातु, अधातु और अन्य प्राकृतिक उपयोगी पदार्थों का संग्रह होता है। खनिजों में जो है फ्रेंड्स विशिष्ट रासायनिक और भौतिक गुण, संरचना और परमाणु संरचना होती है। भारत में खनिजों का विषय विशाल भंडार है जिसमें कि कई उद्योगों को कच्चे माल की प्राप्ति होती है। भारत में पाए जाने वाले कुछ खनिजों के नाम हैं कोयला, लोहा, अभ्रक, नमक, जस्ता, चूना पत्थर और बॉक्साइट। तो अब हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तांबे का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है फ्रेंड्स वो कौन सा है? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है आपका चिली जो है ये तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। अगर हम वहीं बात करें कि भारत में जो है पहले स्थान पर कौन है तांबे के उत्पादन में, तो वो है आपका मध्य प्रदेश राज्य। तांबा जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है उनतीस और तांबे का जो प्रतीक है यानी कि सिंबल है वो है सी you. Next question, सोना जो है इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number C, चीन। अगर बात करें भारत में सोने के उत्पादक में पहला स्थान किस राज्य के पास है, तो वो है कर्नाटक के पास। सोने का जो है परमाणु क्रमांक होता है 79 और इसका प्रतीक होता है ए you. Next question, चांदी का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है फ्रेंड्स वो कौन सा है? Right answer is option number B, Mexico जो है ये सिल्वर के उत्पादक में सबसे बड़ा देश है। भारत में जो सिल्वर के उत्पादक में फ्रेंड्स सबसे पहला स्थान आता है वो आपका आता है राजस्थान का। चांदी जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 47 और चांदी का प्रतीक भी आपने ध्यान में रखना है, इसका सिंबल होता है ए जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीसा का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? Right answer option number B है आपका चीन। भारत में जो सीसा का फ्रेंड्स उत्पादक पहला स्थान जिस राज्य के पास है वो है राजस्थान। सीसा जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है 82 और सीसे का प्रतीक होता है पीबी। नेक्स्ट देखिए, हीरे का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा, रूस जो है फ्रेंड्स ये हीरे के उत्पादक में सबसे बड़ा देश है। भारत में जो हीरे के उत्पादक में पहला स्थान है वो है आपका मध्य प्रदेश राज्य के पास।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer option number D रहेगा आपका चीन। भारत में कोयले के उत्पादक में जो पहला स्थान है वो है आपका छत्तीसगढ़ राज्य के पास। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, दक्षिण अफ्रीका जो है फ्रेंड्स ये जो है ये मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत में मैग्नीज के उत्पादक में पहला स्थान है आपका मध्य प्रदेश के पास। मैग्नीज जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 25 और इसका जो प्रतीक है वो होता है एम एन। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, निकेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए है आपका इंडोनेशिया जो है ये निकेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत में निकेल जो है फ्रेंड्स इसमें पहले स्थान में इसके उत्पादक में है ओडिशा राज्य। निकेल जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 28 है ना, और इसका जो प्रतीक है वो है आपका एन आई। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोबाल्ट का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी आपका कांगो जो है फ्रेंड्स इसमें सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है कोबाल्ट का। भारत में जानते हैं कि कोबाल्ट के उत्पादन में पहला स्थान किस राज्य के पास है? तो भारत में पहले स्थान पर है ओडिशा कोबाल्ट के उत्पादन में। कोबाल्ट जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 27 और अगर बात करें इसके प्रतीक की तो इसका प्रतीक होता है सी ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, क्रोमाइट जहाँ फिर आप क्रोमियम बोल सकते हैं, इसका जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है दक्षिण अफ्रीका जो है फ्रेंड्स ये क्रोमियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत में जो पहले स्थान पर है क्रोमियम के उत्पादन में वो है ओडिशा। परमाणु क्रमांक जानते हैं क्रोमियम का, या फिर आप क्रोमाइट बोल सकते हैं, तो 24 इसका परमाणु क्रमांक है और इसके रासायनिक प्रतीक की बात करें तो वो है सी आर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादन देश जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? Right answer is option number D Australia में जो है लौह अयस्क का सबसे ज़्यादा जो है उत्पादन किया जाता है। भारत में जो पहला स्थान है फ्रेंड्स लौह अयस्क के मामले में वो है आपका उड़ीसा के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है? Right answer option number C है आपका ऑस्ट्रेलिया। भारत में पहले स्थान पे है बॉक्साइट के उत्पादन में ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी आपका चीन। भारत में फ्रेंड्स टिन जो है ये सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन होता है छत्तीसगढ़ राज्य में। टिन जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 50 और इसका जो प्रतीक है वो भी आपने ध्यान में रखना है, तो इसका प्रतीक है एस एन।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मैग्नीशियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer option number B रहेगा आपका चीन। भारत में जो मैग्नीशियम है फ्रेंड्स, इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश राज्य जो है ये भारत में मैग्नीशियम मैग्नीशियम के उत्पादन में पहले स्थान पर है। मैग्नीशियम जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है बारह और मैग्नीशियम का प्रतीक क्या होता है? एम जी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, लाइमस्टोन जो है इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number C चीन। भारत में लाइमस्टोन का सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है फ्रेंड्स आपका राजस्थान में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अबरक का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number B चीन। भारत में जो अबरक है फ्रेंड्स, इसके उत्पादन में जो पहला स्थान है वो प्राप्त है आंध्र प्रदेश राज्य को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डोलोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? Right answer is option number A, हमारा प्यारा भारत जो है ये डोलोमाइट के उत्पादन में जो है फ्रेंड्स नंबर वन पे है। भारत में अगर हम राज्यों की श्रेणियों में बात करें तो पहला स्थान आता है ओडिशा का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, जिप्सम जो है इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number C America जो है फ्रेंड्स ये जिप्सम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत में जिप्सम के उत्पादन में जो पहला स्थान है वो प्राप्त है राजस्थान राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Option number A correct answer रहेगा आपका अमेरिका में जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है पेट्रोलियम का। भारत में जो पहला स्थान है फ्रेंड्स पेट्रोलियम के उत्पादन में वो है राजस्थान के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी कजाकिस्तान जो है ये यूरेनियम के उत्पादन में नंबर वन पे है, ठीक है। भारत में जो पहला स्थान है फ्रेंड्स यूरेनियम के उत्पादन में वो है आंध्र प्रदेश राज्य के पास। यूरेनियम जो है इसका परमाणु क्रमांक है 92 और इसका जो प्रतीक है यूरेनियम का वो है यू. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थोरियम का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? Right answer option number A है आपका ऑस्ट्रेलिया जो है फ्रेंड्स ये नंबर वन पे है थोरियम के उत्पादन में। भारत में जो थोरियम का उत्पादन है ये सबसे ज़्यादा किया जाता है केरल में। थोरियम जो है इसका परमाणु क्रमांक है नब्बे और थोरियम का प्रतीक क्या है? टी एच। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, कच्चे तेल का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है फ्रेंड्स वो कौन सा है? Option number D correct answer रहेगा आपका अमेरिका जो है ये कच्चे तेल के उत्पादक में नंबर वन पे है और भारत में नंबर वन पे है राजस्थान कच्चे तेल के उत्पादन में।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, टंगस्टन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number B, चीन। भारत में पहला स्थान है फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश के पास टंगस्टन के उत्पादन के मामले में। टंगस्टन जो है इसका परमाणु क्रमांक है 74 और इसका प्रतीक क्या है? डब्ल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैडमियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सी, चीन जो है फ्रेंड्स इसमें कैडमियम का सबसे ज़्यादा उत्पाद किया जाता है। भारत में कैडमियम के उत्पादन में नंबर वन रैंक है आपका आंध्र प्रदेश राज्य के पास। इसका जो परमाणु क्रमांक है फ्रेंड्स वो होता है 48 और कैडमियम का जो प्रतीक है वो है सी डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जस्ता जो है फ्रेंड्स इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? जहाँ फिर आप जिंक बोल सकते हैं इसे, ठीक है। तो जिंक का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो है चीन और भारत में जो जिंक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है राजस्थान। जस्ते का जो परमाणु क्रमांक है फ्रेंड्स वो होता है तीस और इसका प्रतीक होता है Z N. Next question, graphite का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number C, चीन। भारत में जो ग्रेफाइट का उत्पादन है फ्रेंड्स ये सबसे ज़्यादा किया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Option number A right answer रहेगा रूस जो है फ्रेंड्स ये प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और भारत में पहला स्थान प्राप्त है असम को प्राकृतिक गैस के उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वार्ट्ज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number C, उपयुक्त तो दोनों। तो अमेरिका और ब्राज़ील जो है फ्रेंड्स ये क्वार्ट्ज के सबसे बड़े उत्पादक देश हैं। भारत में जो पहला स्थान है क्वार्ट्ज के उत्पादक में वो है राजस्थान का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, प्लेटिनम प्लेटिनम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer option number B है आपका दक्षिण अफ्रीका जो है ये इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत में जो प्लेटिनम का उत्पादक राज्य है नंबर वन पे वो है ओडिशा। प्लेटिनम जो है फ्रेंड्स इसका परमाणु क्रमांक होता है 78 और इसका प्रतीक होता है पीटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉस्फोराइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number D, चीन। भारत में पहले स्थान पर है फॉस्फाइट के उत्पादन में राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्सेनिक का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number D, Peru. Friends arsenic जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है तैंतीस और इसका रासायनिक प्रतीक है ए एस।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एस्बेस्टस का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी आपका रूस जो है फ्रेंड्स ये एस्बेस्टस का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो बोराइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर रहेगा आपका भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो सीमेंट के उत्पादन में जो नंबर वन कंट्री है वो है चीन। Option number A right answer रहेगा। भारत जो है फ्रेंड्स सीमेंट के उत्पादक में विश्व का दूसरे नंबर का देश है, ठीक है। और भारत में जो पहला राज्य है सीमेंट के उत्पादक में वो है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं तो फेल्सपार का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है? Right answer is option number D Bharat. Next question, naphthalene का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? Right answer option number D है आपका भारत। नेक्स्ट देखिए, एल्यूमिनियम का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? Option number B correct answer रहेगा आपका चीन जो है फ्रेंड्स ये एल्यूमिनियम के उत्पादक में नंबर वन कंट्री है। भारत जो है वो एल्यूमिनियम के उत्पादन में विश्व में दूसरे नंबर पर है। भारत में जो पहला पहले नंबर पे फ्रेंड्स भारत का राज्य है एल्यूमिनियम के उत्पादन में वो है ओडिशा। एल्यूमिनियम जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है थर्टीन। फ्रेंड्स इसका प्रतीक है ए एल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एंटीमनी का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? Option number D right answer रहेगा चीन। भारत में जो फ्रेंड्स एंटीमनी के उत्पादन में नंबर वन पे है राज्य वो है आपका हिमाचल प्रदेश। एंटीमनी जो है इसकी परमाणु संख्या है 51 और इसका प्रतीक है एस पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीमनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Right answer is option number D चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पारा जिसे कि मर्क्यूरी कहते हैं इसका जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी रहेगा चीन जो है फ्रेंड्स ये मर्क्यूरी के उत्पादन में सबसे मतलब बड़ा देश है। और पारा जो है इसका परमाणु संख्या है इसकी 80 और इसका प्रतीक है एच जी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो कि लास्ट है, निम्न में से कौन सा महाद्वीप जो है वो विश्व के आधे से अधिक टिन का उत्पादन करता है? Right answer is option number C Asia महाद्वीप। तो ये थे हमारे फोर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें कि हमने जाना प्रमुख मिनरल प्रोडक्शन कंट्री के बारे में, और उसी के साथ मैंने आपको ये भी बताया कि भारत में जो वो मिनरल है उसका उत्पाद किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और ऐसे ही अगर आपको न्यू न्यू टॉपिक्स पढ़ने हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। डेली Current Affairs की क्लास के लिए भी आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं।
अब आपसे मैं टू क्वेश्चन का टेस्ट लूँगी जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे और इसके बाद मैं आपको eBooks के बारे में बताऊंगी अपनी कि आप कैसे बाई कर सकते हैं उन्हें। तो देखिए, तांबे का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर जो है आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए टेस्ट का है, सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में देना है। Friends, in the end of video आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपको हमारी eBooks खरीदनी है पेड तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ पे आपको हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आपको लास्ट फाइव मंथ्स के Current Affairs पढ़ने हैं तो उसकी पेड पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपको सेपरेटली मंथली जो है करंट अफेयर पढ़ना है, ठीक है, मंथली सेपरेटली eBooks आपको मिल जाएगी जन फेब मार्च अप्रैल मई की, ठीक है। तो ज़रूर इस वेबसाइट को विजिट करिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स रहते हैं, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में भी कमेंट पिन रहता है, आप वहां से भी इजीली हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहां से इन बुक्स को बाई कर सकते हैं, ठीक है। एकदम इनका जो प्राइस है एकदम मिनिमम रखा गया है आपके लिए और क्वालिटी जो है इसमें एकदम नंबर वन क्वालिटी रखी गई है। अब तक काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने हमारी बुक्स बाई करी है और अपने अपकमिंग एग्जाम्स के लिए अपने आप को जो है स्ट्रॉन्ग बनाया है। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए हमारे डेली Current Affairs का तो आप हमारे साथ Telegram पे जुड़ सकते हैं, Current Affairs By Ravi नाम से है। इसके अलावा अगर आपको फ्री क्विज लगाना है करंट अफेयर का तो आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे जा सकते हैं, Ravi Study GK के नाम से है। यहाँ पे आप फ्री टेस्ट वाले ऑप्शन पे जाके जो है फ्रेंड्स अपना फ्री क्विज लगा सकते हैं। eBooks के बारे में मैंने आपको ऊपर ही बता दिया, ठीक है। तो यहीं पे आज की वीडियो कंप्लीट करते हैं। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। Thank you so much for watching this video. और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी सेशन पे चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।